हेलो एवरीवन, welcome है आप सभी का, स्वागत है मेरी वीडियो में। हाइपर पिगमेंटेशन, इस हाइपर पिगमेंटेशन की वजह से आपकी स्किन है वो अनइवन टोन हो जाती है, आपकी स्किन पे निशान पड़ जाते हैं और आपकी स्किन काफ़ी डल लगने लग जाती है। और इसकी वजह से 50% लोगों की लाइफ डिस्टर्ब हुई है, क्योंकि हाइपर पिगमेंटेशन की वजह से स्किन है वो अनइवन टोन हो जाती है, स्किन पे निशान हो जाते हैं। तो सबसे पहला जो इसका कारण है वो क्या है? सबसे पहला जो कारण है वो है, आप धूप में जब जाते हैं तो बिना सनस्क्रीन लगाए आप धूप से धूप में जाते हैं, जिसकी वजह से सन की जो यूवी किरणें होती हैं वो आपकी स्किन पे आती हैं, इफेक्ट हो जाती है। सेकंड जो है वो है, अगर आप के फेस पे कोई पिंपल्स हुआ और पिंपल्स को आपने दबा के उसको फोड़ लिया है तो उसकी वजह से आपके फेस पे एक निशान बन जाएगा जो कि खड्डा बन जाएगा और गड्ढे की वजह से वो फिर पिगमेंटेशन का रूप ले लेती है। थर्ड जो है, नंबर तीन आता है, जब प्रेगनेंसी के दौरान अगर जब हमारे हार्मोन्स चेंज होते हैं उसकी वजह से भी फेस पे पिगमेंटेशन हो जाती है। नंबर फोर पे आती है, जब आपकी एज बढ़ने लगती है तो उस एज के बढ़ने के साथ साथ में कई बार ऐसा होता है कि आपकी फेस पे आपकी स्किन अनइवन टोन हो जाती है, आपकी फेस पे पिगमेंटेशन हो जाती है। इन सबसे बचने के लिए आपको पूरी वीडियो में बने रहना है और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। हम बात करते हैं कि आप इसको कैसे दूर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको लेना है एक आलू, आलू को छीलना है। छीलने के बाद में इसको आपको कद्दूकस करना है, उसका रस निकालना है। उसके बाद में आप मॉर्निंग में उठो, उठते ही अपने फेस को वॉश करो और वॉश करने के बाद में जहाँ जहाँ पे आपके फेस पे पैचेज हैं या फिर स्पॉट्स बने हुए हैं या फिर झाई बनी हुई है रिंग, उनके ऊपर आपको इन उसको अच्छे से लगा लेना है। 20 से 25 मिनट तक आप उसको अपने फेस पे लगे रहने दें। उसके बाद में सिंपल वाटर से आप अपने फेस को वॉश कर लें। इससे आपके फेस पे धीरे धीरे आपकी जो पिगमेंटेशन है, जो झाइयाँ हैं वो कम हो जाएंगी और आपका फेस बेदाग नज़र आएगा। अगर आप चाहते हो कि इसको थोड़ा सा और पावरफुल बनाया जाए तो आपको उसके लिए क्या करना है, आपको लेना है वही पोटैटो जूस, आलू का जूस, और उस जूस के अंदर आपको डालना है मुलेठी पाउडर। लेकिन ये आप हफ्ते में सिर्फ एक बार लगा सकते हैं, क्योंकि इसको आप बार बार आप यूज़ नहीं कर सकते हैं। वीक वीकेंड में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जो आलू का रस है उसको आप डेली यूज़ कर सकते हैं और धीरे धीरे आप देखोगे कि आपकी स्किन एकदम से अनइवन जो टोन थी वो धीरे धीरे ठीक होती जा रही है और आपके फेस पे एक नेचुरल ग्लो आने लगा है। अगर आप लोगों को मेरी दी गई जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आए तो आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहिए। जो इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं उसको आप ये शेयर करके ज़रूर शेयर ज़रूर करें। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना। Thank you guys, bye bye.